ऐसे सवाल को करने से अभी हम टाइम एंड वर्क आगे पढ़ाएंगे। ए प्लस बी काम को करता है कितने दिनों में बच्चे? है बीस दिनों में। बी प्लस सी काम को करता है कितने दिनों में? दस दिनों में। और सी प्लस ए कितने दिनों में करता है? लिखा है बारह दिनों में। सबसे पहले बच्चों यहाँ पे एलसीएम निकाल लिया जाता है। एलसीएम कितना आ जाएगा? बीस, दस, बारह का साठ, और जो एलसीएम आता है यही कहलाता है कुल काम। तो कुल काम कितना हो गया बच्चे? साठ हो जाएगा। अब देखो बीस से साठ को डिवाइड करो तो ए प्लस बी की क्षमता तीन, बी प्लस सी से डिवाइड करो तो कितनी आ जाएगी? छह, और सी प्लस ए यानी बारह से डिवाइड करो तो कितनी आ जाएगी? पांच। तो ए प्लस बी की क्षमता आ गई तीन, बी प्लस सी की छह और सी प्लस ए की पांच। अब अगर हम इन सबकी एक साथ निकालें कि A plus B plus C की वैल्यू क्या होगी, तो आप कहोगे सर छह तीन नौ पांच चौदह और चौदह बटे दो। आपको टाइम एंड वर्क में हम पढ़ाएंगे आगे चलकर। यहाँ पे हमें क्या करना होता है, डिवाइड बाई टू कर लेता हूँ। क्यों टू कर लेंगे? यहाँ से हम ए प्लस बी, यहाँ से बी प्लस सी और यहाँ पे सी प्लस ए, यानी ए को भी दो बार, बी को भी दो बार और सी को भी दो बार काउंट करेंगे तो छह तीन नौ पांच चौदह होगा। जब हम सभी को दो दो बार काउंट करेंगे तो क्षमता छह तीन नौ पांच चौदह होगी, और जब एक एक बार काउंट करें तो कितनी हो जाएगी? सात। यानी कि A plus B plus C की क्षमता अगर हमसे पूछी जाए कितनी आई तो क्या बताओगे? सात आ जाएगी। तो टोटल काम को तीनों ने मिलकर कितने दिन में किया, तो कुल काम हो रहा है बच्चे सिक्सटी और तीनों की मिलाकर एफिशिएंसी है सेवन, सिक्सटी बाई सेवन। अगर डायरेक्ट आंसर हो तो छह सात अट्ठे छप्पन बचेगा चार बटे सात, आठ सही चार बटे सात, ऑप्शन सी के साथ जाएंगे।